साथियों, जय जोहार। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक महत्वपूर्ण विषय पर, बहुत ही रोचक विषय पर, और वो विषय है पैकरा कौन थे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले डिस्क्लेमर, सबसे महत्वपूर्ण पहला है, पैकरा शब्द की उत्पत्ति के संबंध में कई अवधारणाएं हो सकते हैं, कई कई अवधारणाएं हो सकते हैं। दूसरी बात, हम उस अवधारणा की बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा वैज्ञानिक और तार्किक प्रतीत होता है। तीसरी बात, यह जानकारी हमने बुजुर्गों से खोजबीन करके और इतिहास का अध्ययन करके इकट्ठा की है। चौथी बात यह है कि हालांकि इतिहास की कोई भी चीज़ें सौ परसेंट सटीक कभी नहीं कही जा सकती हैं, जो बीत गया उसे बस हम अनुमान लगा सकते हैं और सच्चाई के नज़दीक पहुंचने की कोशिश कर सकते हैं। हम जो आज अंदाज़ा लगा रहे हैं, जो भी साक्ष्यों के हिसाब से तर्क लगा रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि वो सही हो या ज़रूरी नहीं कि वो गलत हो। तो आते हैं कि पैकरा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है। पैकरा शब्द दो शब्दों से मिलके बना है, पैक और रा। इसका मतलब होता है पैक, जो लोग पैक होते थे वो लोग पैकरा कहलाते थे, यानी कि पैकरा यानी जो लोग पैक होते थे। अब प्रश्न उठता है कि ये पैक होते कौन थे, किन लोगों को पैक कहा जाता है। तो पैक शब्द और पैक व्यवस्था के बारे में अगर खोजबीन करें तो गूगल में इसके बारे में कुछ एक जानकारियां प्राप्त होती हैं, काफ़ी जानकारियां प्राप्त होती हैं इनफैक्ट। इसके अलावा इसके बारे में जानकारी एनसीईआरटी, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की पाठ्य पुस्तकों में मिलती है। ये एनसीईआरटी वो सिलेबस है जो सीबीएसई की स्कूलों में पढ़ाया जाता है। विकिपीडिया में भी पैक व्यवस्था के बारे में काफ़ी जानकारियाँ उपलब्ध हैं, पर सबसे सटीक जानकारी अगर हमें अपने इतिहास के बारे में जाननी हो तो कहीं से भी सबसे ज़्यादा जो पता चलती है वो हमारे बुजुर्गों से और हमारे जो घर में प्राप्त होने वाले साक्ष्य हैं उनसे सबसे ज़्यादा सटीक जानकारियाँ उपलब्ध होती हैं।
तो पैक व्यवस्था को पहले थोड़ा सा संक्षिप्त समझने की कोशिश करते हैं। हालाँकि मैं आप लोगों को सुझाव दूँगा कि आप लोग खुद से गूगल कीजिए पैक व्यवस्था और पैक विद्रोह के बारे में आप लोग पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद इसको समझने की कोशिश कीजिए। फिर भी मैं आपको संक्षिप्त में बताने की कोशिश करता हूँ। ये आप मैप देख रहे हैं इंडिया का, काफ़ी पुराना मैप है ये। इसमें आप भारत के नॉर्थ ईस्ट में देखिए असम राज्य दिख रहा है। वर्षों पहले ये असम साम्राज्य यहाँ एक हुआ करता था और उस असम साम्राज्य का नाम था अहोम साम्राज्य। नाम याद रखिएगा, अहोम साम्राज्य। यह एक आदिवासी साम्राज्य था। आदिवासी राजा अहोम लोग होते थे। अहोम लोगों का अहोम आदिवासी साम्राज्य था। ये साम्राज्य 1200 ईस्वी से 1800 ईस्वी के लगभग पूरे असम क्षेत्र में राज्य किया और बहुत ही प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण साम्राज्य था। इस साम्राज्य की एक बहुत खास व्यवस्था थी, बहुत स्पेशल व्यवस्था थी। उस व्यवस्था का नाम है पैक व्यवस्था। आप लोग जानते होंगे कहीं भी कोई राजा राज करता है या राजा बनता है तो अपने यहाँ वो सैनिक रखता है, अपने यहाँ वो नौकर रखता है, अपने यहाँ वो सेवक रखते हैं। सब लोग को क्या करता है वो अपने यहाँ काम पे रखता है, उसके बदले में उसको कुछ सैलरी वगैरह देता है। ऐसा अधिकतर लोग का सिस्टम होता है। लोग अपने सैनिक रखते हैं, उनको पेमेंट करते हैं, उनसे लड़ाई युद्ध कराने भेजते हैं। लेकिन ये जो आदिवासी अहोम साम्राज्य था, इसमें इन सैनिकों का जो सिस्टम था, उस सिस्टम को बोला जाता था पैक सिस्टम, यानी कि पैक व्यवस्था। इसमें ये लोग अलग से सैनिक न रखने के बजाय अपने ही साम्राज्य के यहाँ के लोगों को उत्साहित करते थे, उनको इनवाइट करते थे कि आप लोग अपने घरों से एक एक व्यक्ति पैक के रूप में भेजो। वो साल दो साल पैक के रूप में काम करें और वापस चला जाए, फिर अपने घर परिवार से किसी अन्य सदस्य को भेजें। इस तरह से पैक बन के काम करने जाए, राज्य के लिए काम करे और उसके बदले में हर परिवार को पाँच छः एकड़ ज़मीनें वो लोग देते थे, ग्रांट करते थे, या जो उनके पास ज़मीनें होती थी उस पर वो लोग वो अलाउ किया जाता कि तुम आराम से खेती किसानी करो, जो करना है करो स्वतंत्र रूप से, और किसी भी तरह का कोई टैक्स वगैरह देने की आवश्यकता नहीं है। आप स्वतंत्र अपने यहाँ अपने गांव घरों में जियो खाओ और राज्य के लिए बस पैक के रूप में काम करो। अब ये पैक क्या होते थे? ये पैक सिर्फ़ सैनिक नहीं होते थे, ये पैक होते थे राजकीय सेवक। इनका मुख्य काम युद्ध करना ज़रूर होता था, पर इसके अलावा भी ये लोग कई सारे काम करते थे। जैसे आप लोग जानते हैं, आर्मी आर्मी युद्ध के अलावा पुल बनाती है, सड़क बनाती है, प्राकृतिक आपदाओं में काम करती है, मतलब कहीं भी उसको आप काम करा लीजिए, वो सब जगह फिट होती है। इसी प्रकार पैक व्यवस्था में भी था कि जो पैक होंगे वो उनका युद्ध, आवश्यकता पड़ने पर युद्ध तो उनको करना ही है, उसके अलावा वो लोग राज्य के लिए जो भी आवश्यकता हो सभी तरह के कामों में करेंगे। यहाँ तक कि मिस्त्रीगिरी, बढ़ईगिरी, सब चीज़ों को भी करने के लिए उनमें से लोग होते थे। तो ये था पैक व्यवस्था। और पैक व्यवस्था इतना महत्वपूर्ण था, इतना फ़ेमस हुआ कि वो ये असम से आसपास बंगाल बढ़ते हुए इस सेंट्रल एरिया में भी फैला। किस तरह फैला, क्या हुआ, इसकी बहुत जानकारी नहीं है, मगर अब सीधे आते हैं कि पैक व्यवस्था इतना प्रचलित हुआ कि ये सेंट्रल एरिया में भी, जहाँ उड़ीसा लिखा हुआ दिख रहा है और ये छत्तीसगढ़ का ऊपर हिस्सा आप देख सकते हैं, कौरान क्षेत्र, इस क्षेत्रों में भी ये फैला। यहाँ के देसी रियासतें थी, उन रियासतों में भी ये सिस्टम लागू हुआ। अब आगे बात करते हैं, आप लोगों ने पिछले साल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हाईलाइट हुआ था, आप लोगों ने देख सुना होगा इसके बारे में। ये था उड़ीसा के खुर्दा, कटक के पास ये जो एरिया दिख रहा है यहाँ, यहाँ पर हुए 1817 में हुए पैक विद्रोह के बारे में सुना हो। पिछले साल प्रधानमंत्री खुद आए थे और 1817 में जो उड़ीसा के खुर्दा क्षेत्र में जो पैक विद्रोह हुआ था, उसकी दो सौवीं वर्षगांठ पर उन्होंने ये घोषणा किया था कि वास्तव में भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन न होकर के 1817 का पैक विद्रोह था और आने वाले समय में हमारे पाठ्य पुस्तकों में इस बदलाव को पढ़ाया जाएगा। तो ये जो पैक विद्रोह था, इसका आप लोग मैप देख मैप देख के समझिए। आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ये उड़ीसा के बगल में मराठा कॉन्फेडरेसी दिख रहा है। ये जो पोर्शन है छत्तीसगढ़ का मध्य पोर्शन है, इसमें मराठा लोगों का शासन था। ये नीचे जो पोर्शन दिख रहा है बस्तर देख सकते हैं, बस्तर राजवंश का अलग शासन था यहाँ पर ये। और ये ऊपर में देख सकते हैं नॉर्थ छत्तीसगढ़ एरिया, ये जो उड़ीसा से जिसका जुड़ा हुआ दिख रहा है, ये हमारा नॉर्थ छत्तीसगढ़ एरिया है। यहाँ भी मराठों का शासन नहीं था, ये देसी रियासतें थी। तो ये जो पैक व्यवस्था है उड़ीसा की, यहाँ से शुरू होकर के आपका पूरा कौरान क्षेत्र में यहाँ देख सकते हैं, यहाँ तक ये रियासतें, देसी रियासतें मिले हुए थे। तो ये जो व्यवस्था है इधर तक फैली हुई थी। अब आगे आते हैं, इसको एक और मैप से देखते हैं। ये ये है 1905 का इंडिया का मैप। ये लगभग उन्नीस सॉरी 1805 का। 1817 में जब पैक विद्रोह हुआ था उससे जस्ट कुछ समय पहले का मैप। आप देख सकते हैं यहाँ ये उड़ीसा के क्षेत्र, यहाँ ये क्षेत्रों में हुआ था पैक विद्रोह, यहाँ तक पूरा फैला था ये। और ये है हमारा पैकरा लोगों का स्थान, जहाँ कंवर पैकरा लोग रहते हैं। तो ये उससे जुड़ा हुआ क्षेत्र है, इसीलिए सबसे ज़्यादा संभावनाएँ जो बनती है कि कंवर में जो पैकरा होते हैं वो पैक सिस्टम के कारण उनका नाम क्यों पड़ा होगा। इससे जो कहानी जोड़ने का, इतिहास को जोड़ने का जो तर्क है वो यहाँ से आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है उस समय की बात है, ये 1805 के आसपास। ये देखिए इसमें बस्तर भी मराठा शासन, भोसलों के शासन में सम्मिलित हो चुका था, लेकिन नॉर्थ छत्तीसगढ़ है, पैकरा लोगों का जो क्षेत्र है, कौरान क्षेत्र, ये देसी रियासत में तब भी था। तो पैकरा कोई जनजाति नहीं है, पैकरा कोई अलग आदिवासी समूह नहीं है। पैकरा कंवर जनजाति, कंवर आदिवासियों का एक बड़ा हिस्सा है जो अपन, जिनका उपनाम पैकरा पड़ा। तो यहाँ देखते हैं, कंवर जनजाति उत्तरी छत्तीसगढ़ क्षेत्र, जिसको हम लोग खासकर कंवरान क्षेत्र कहते हैं, इस क्षेत्र में सदियों से आदिकाल से निवास कर रही है। कब से निवास कर रही है? जब से कोई नहीं जानता। आदिवासी यानी आदिकाल का वासी, इसीलिए हम लोग कहते हैं इस क्षेत्र में निवास कर रही है और इनको लोग कंवर कहते थे। अब क्या हुआ कि जब इस क्षेत्र में कोई राजा बसने आया, कोई राजा रहने आया, तो राजा जब आता है उस क्षेत्र में तो वहाँ के रहने वाले रहवासियों, आदिवासियों से वो संबंध स्थापित करता है, जिस प्रकार का बन जाए। जैसे बस्तर में आप लोग जानते हैं कि बस्तर में जब बस्तर का अभी अभी वाले जो शासक हैं वो लोग आए तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बस्तर दशहरा की शुरुआत की। बस्तर दशहरा की शुरुआत की तो उन्होंने वहाँ के आदिवासियों को सम्मिलित किया, रथ खींचने के लिए, त्यौहार मनाने के लिए, फिर वहाँ उन आदिवासी बैगाओं को पूजा पाठ करने के लिए बुलाया गया। तो इस तरह से राजा कोई आता है, बनता है, तो वो वहाँ के आदिवासियों से अपने संबंध स्थापित करता है, कुछ उनकी मदद करता है, वो आदिवासी कुछ इनकी मदद करते हैं।
महाराणा प्रताप के केस में भी आप लोग को याद होगा कि महाराणा प्रताप उनके शरण में गए और आदिवासियों वहाँ के भीलों ने उनके साथ लड़ के उनको राज्य वापस दिलाने में पूरी भूमिका निभाई। तो चलिए यहाँ देखते हैं। तो जब कोई राजा बनने यहाँ आया तो उनके साथ आई ये पैक व्यवस्था, और कंवर जनजाति से जो लोग उस पैक व्यवस्था में शामिल हुए वो लोग पैकरा कहलाए। अब आइए कुछ इनके बारे में कहानियां सुनते हैं जो फेमस कहानियां हैं पैकरा लोगों के बारे में। पैकरा लोग बेसिकली मूलतः कृषक आदिवासी थे, जैसा हर कोई अन्य आदिवासी हैं, खेती किसानी करते हैं और आवश्यकता पड़ने पे ये युद्ध भी करते हैं। ये बहुत अच्छे गुरिल्ला लड़ाकू माने जाते हैं। बाकी समय में देखिए अपने खेती किसानी में सभी लोग मशगूल हैं और जब भी इनको खबर मिलता था कि दूसरे देश के सैनिक हमला करने आ रहे हैं, देश से कंफ्यूज मत होइए, उस समय में देश या राज्य सब एक ही जैसे थे। तो दूसरे देश के जब कोई सैनिक की टुकड़ियां यहाँ हमला करने आ रही हैं, इनको खबर मिलता था तो तुरंत ये अपना काम छोड़ करके अपना तलवार, ढाल, भाला, तीर, धनुष लेकर के तैयार हो जाते थे और अपने गांवों के जंगलों के उन सड़कों पे जहां पर गुरिल्ला हमला किया जा सकता है, उस सड़कों के आसपास वो छिप जाते थे और जब वहाँ की बाहर से आने वाली सैनिक टुकड़ी उधर से गुजरती थी तो ये लोग उन पर गुरिल्ला हमला कर देते थे और इस तरह वो सैनिकों को हतोत्साहित करते थे, परास्त करते थे या उनको वहाँ से ही खदेड़ के भगा देते थे। नतीजा ये होता था कि जो सैनिकों की टुकड़ी वहाँ राज्य में हमला करने आती थी वो अंदर तक घुस ही नहीं पाती थी। एक गांव, दो गांव, तीन गांव जाते तक वो लोग वापस हो जाते थे। अब देखते हैं कि पैकरा लोगों के हथियार, जब वो युद्ध करने जाते थे या अचानक आवश्यकता पड़ती थी तो आप देख सकते हैं बाईं ओर वो अपने खेती किसानी करने के हथियारों का भी युद्धों में इस्तेमाल करते थे। और उसके अलावा कहा जाता है कि वो लोग दो दुधारी तलवार का इस्तेमाल करते थे और कहीं-कहीं पर ढाल का भी इस्तेमाल करते थे।
ये है एक स्केच बना है उसका, जैसा बताया गया उसके आधार पर। दो दुधारी तलवार और इसमें ढाल भी बना हुआ है। जब कलचुरियों का शासन आया था तो उस समय कलचुरियों ने इनको अपनी जो कलचुरियों की ढाल होती थी वो एक धार वाली और लोहे की ढाल के साथ दो तलवारें दी थी। कहीं कहीं ये तलवार मिलता है और अधिकतर जगह में कंवर जनजाति के लोग, जिसको सगरा खान देवता या झगड़ा खान देवता के रूप में जिसकी पूजा करते हैं, वो दुधारी तलवार ही है। तो ये जो है, ये आज के समय में कंवर जनजाति का प्रतीक भी बना हुआ है, इसके पीछे कारण यही है। अब देखते हैं ये क्या है। कंवर जनजाति के लोगों को बहुत अच्छा तलवारबाज माना जाता था और ये लोग एक साथ दो तलवारों का युद्ध में प्रयोग करते थे, दो दुधारी तलवारों का। आप जानते हैं कि एक धारी तलवार से जब आपको वार करना होता है तो आप हाथ से एक ही दिशा में वार करते हैं, लेकिन कोई योद्धा जो दोनों दिशा में वार कर सकता है, सीधा भी मार सकता है और उल्टा भी घुमा के वार कर सकता है, वैसा योद्धा एक धारी तलवार का उपयोग ना करके दो धारी तलवारों का उपयोग करता है। और उससे भी जो अच्छा अच्छा योद्धा हो जाए वो एक हाथ से तलवार न चला के दोनों हाथ से तलवार चलाता है। और अगर कोई दोनों हाथ से दो धारी तलवार चलाए, यानी कि वो तलवार चलाने में बहुत माहिर होगा। तो जो पैकरा होते थे वो लोग दो धारी तलवार दोनों हाथों से चलाते थे, बहुत अच्छे तलवारबाज होते थे और कभी-कभी वो ढाल का भी इस्तेमाल करते थे जो अपनी पीठ पे रखते थे। ये उनके तलवार देख सकते हैं आप, दुधारी तलवार है, अलग-अलग साइज के और प्रकार के। और ये फिलहाल कंवर जनजाति अपना मोनो, सामाजिक मोनो में यही चिन्ह लगाता है। इसमें भी कुछ लोग पूछते हैं कि ये झगड़ा खांड या सगरा खांड क्या था। आप लोग जानते हैं कि आदिवासी व्यवस्था में हमारे पूर्वज जब उनका देहांत होता है तो वो स्वर्ग नर्क कहीं नहीं जाते हैं, वो इधर उधर के भवधारा में नहीं तड़पते हैं, बल्कि आदिवासी मान्यता के अनुसार, हमारे कंवर जनजाति की मान्यता के अनुसार वो लोग पुरखा देव बन जाते हैं और हमें या अपनी वंशजों को वो लोग रक्षा देते हैं, गाइडेंस देते हैं, सुरक्षा देते हैं।
तो हमारे कुछ पूर्वजों की, जो लोग बहुत अच्छे तलवारबाज थे, वो अपनी मृत्यु के बाद कहा जाता है कि नेंग स्वरूप वो उन्हीं जिन तलवारों का उपयोग करते थे, उसमें वो लोग नेंग बन गए। उसके, उसमें वो लोग अपना प्रतिरूप या पुरखा देव बन के उसमें वो लोग समा गए। और उनकी वंशजें उन तलवारों को देवता के रूप में पूजने लगी। और जहाँ भी कहीं झगड़ा, विवाद या परेशानियों पे वो इनका आह्वान करते थे या इनका सेवा करते थे तो उनको मदद मिलता था। तो इस कारण इसको वो लोग पहले झगड़ाखंड देवता कहते थे और जब वो लोग सकल प्रकार के परेशानियों में पुरखा देवता उनकी मदद करने लगे तो ये झगड़ा खांड से बदल कर ये नाम सगराखांड हो गया। इस तरह सगराखांड देवता की पूजा करते थे। आज भी कई जगहों पे हम वो हमारे पूर्वज के उसी तलवार को सगराखांड देवता के रूप में पूजते हैं। अब अंत में चलिए सारांश पे आ जाते हैं। पैकरा लोग मूलतः उत्तर छत्तीसगढ़ क्षेत्र में निवास करते हैं। ये कंवर जनजाति के उपजाति हैं, एक वर्ग है, अलग से कोई जनजाति नहीं है, कंवर जनजाति के ही वर्ग हैं, सेक्शन है। ये लोग मूलतः कृषक थे, पर साथ ही साथ अच्छे लड़ाकू थे। राज व्यवस्था के संपर्क में आने से ये लोग पैक व्यवस्था में शामिल हो गए और इसी कारण इनका नाम पैकरा पड़ा। ये कृषक होने के साथ साथ बेहतरीन गुरिल्ला लड़ाकू माने जाते थे। दो दुधारी तलवार और कभी-कभी एक ढाल का प्रयोग ये युद्धों में किया करते थे। इसके अलावा वे तीर धनुष, भाला तथा कृषि के हथियारों का भी युद्ध में प्रयोग करते थे। ये कृषि कार्यों में संलग्न रहते थे और उनके गांवों के आसपास से दुश्मनों के गुजरने की सूचना पर तत्काल जंगली रास्तों पर दुश्मनों पर गुरिल्ला हमला बोल देते थे। इससे दुश्मनों की सैनिक टुकड़ी पहले तो हतोत्साहित हो जाती थी और पहले ही हतोत्साहित हो जाती थी और बाहरी आक्रमण असफल हो जाते थे। तो ये था पैकरा लोगों के बारे में जानकारी। मुझे उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा। आपके विचार हों तो अवश्य व्यक्त कीजिए। धन्यवाद।